संपूर्ण मानव इतिहास में हनुमानजी ने जो आस्था प्रदर्शन किया वो उच्चतम है। हनुमानजी शिव जी के अवतार, शिव जी खुद ईश्वर। गॉस्पेल में देखिए, यीशु प्रार्थना करते नहीं थकते। यीशु ब्रह्मा के मानव अवतार। हनुमानजी को थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन वाला चश्मा पहन के देखने की गलती मत करिए। हनुमानजी अलौकिक थे। भीम जब मिले हनुमानजी से तो भीम ने कहा, आप विशाल होके दिखाइए। हनुमानजी ने कहा, वो अभी संभव नहीं, अर्थात युग परिवर्तन हो गया है, इस द्वापर युग में वो सब संभव नहीं। रामायण के बानर सेना को ब्रह्मा ने विशेष रूप से एक प्रयोजन के लिए बनाया। जब द्वापर युग में हनुमानजी को खबर लगती है कि भगवान राम वापस आ गए हैं तो वो पहुंच जाते द्वारका। वहां श्री कृष्ण शिव जी के पूजा में तल्लीन मिलते हैं। भगवान कल्कि के बारे में एक भविष्यवाणी है कि वे आदिशक्ति माता के भक्त होंगे, अर्थात जानकी माता के। जो टेन कमांडमेंट्स है बाइबल में, उसके प्रथम चार ईश्वर से संबंधित हैं। अलग अलग किस्म से कहा जाता है, ईश्वर की आराधना करो, ईश्वर की पूजा करो। लोग वो बात समझ नहीं पाते, जैसे कि शैतान को वो बात समझ में नहीं आई। सोचते हैं अपनी इच्छा की क्यों ना करूं, किसी दूसरे की इच्छा की क्यों करूं। वैसे लोगों को हनुमानजी से सबक लेने चाहिए। हनुमानजी ने एक उच्चतम आदर्श स्थापित किया है, वो अनुकरणीय है।